नमस्कार, आज मैं फिर आपके सामने एक और क्राइम की घटना लेकर उपस्थित हुआ हूँ। आज सीज़न सिक्स का दो सौ साठवां टू सिक्स ज़ीरो पार्ट है। ये घटना भी उसी समय की थी या है जिस समय में डीआईजी रेंज बरेली हुआ करता था। <clears throat> बात तेरह सितंबर 2020 की है। रात के पौने दस बज रहे थे। थाना था शाही, जनपद बरेली। <clears throat> थाना शाही पर इमरान सन ऑफ बशीर अहमद, एजाज नगर गौटिया, थाना बारादरी, जनपद बरेली। यहाँ से इमरान एक टाइपशुदा दरखास्त लेकर थानाध्यक्ष के कमरे में घुसे। मैंने बताया रात में पौने दस बजे, और उन्होंने बताया कि मेरा बड़ा भाई Abrar अहमद और मोहल्ले का ही मुस्तकीम सन ऑफ जाकिर हुसैन, ये दोनों ज़री का काम करते थे। जरी का काम या दर्ज जरदोज़ी जिसे कहते हैं, बहुत ही फाइन वर्क होता है और जरदोज़ी करने वाले कारीगर बहुत रेयर मिलते हैं जो अच्छी जरदोज़ी कर सकते हों। <clears throat> उसने बताया कि मेरा भाई और मुस्तकीम ये दोनों गांव में जाकर महिलाओं के साड़ी या सूट पर जरी का काम उनसे ऑर्डर लेते हैं, अपने साथ सैंपल फ़ोटोग्राफ ले जाते हैं, जिसको जो जैसी कढ़ाई करानी हो वो बता देता है। वो दोनों वहाँ से वो ऑर्डर लेकर घर पर आते हैं, घर पे वो काम करते हैं और काम करने के बाद वो सामान लेकर संबंधित को दे आते हैं। खुद उसकी एक साइकिल बना रखी उन्होंने, एक हफ्ते की या दो हफ्ते की, जैसा काम हो, और वहाँ अपनी मजदूरी और जो सामान लगा हुआ है उसका पैसा ले आते हैं। इमरान ने बताया कि आज यानी तेरह सितंबर 2020 को मेरा भाई Abrar और मुस्तकीम अजहरी गांव गए हुए थे, जो थाना शाही में है। मेरा भाई Abrar गांव के बाहर उसी गांव के अनिल गिरी सन ऑफ फतेह गिरी से बात करने लगा। गांव में घुसने का जो रास्ता है गांव के बहुत बाहर, वहीं बात करने लगा और मुस्तकीम गांव के भीतर तैयारशुदा माल देने और अपना पैसा लेने भीतर चला गया। जब मुस्तकीम गांव के भीतर से अपना काम पूरा करके यानी माल दे के और अपना पैसा लेके वापस आया तो देखा कि मेरा भाई यानी Abrar, उसकी लाश गांव के बाहर ही पगडंडी के किनारे गड्ढे में पड़ी है।
तमाम गाँव वाले तमाशबीन आसपास भीड़ लगाकर खड़े हुए हैं। मुस्तकीम का कहना है कि वो चूँकि Abrar को ढूंढ रहा था, उस भीड़ को देखकर वो वहाँ पहुँच गया और गड्ढे पे पड़ी लाश को उसने पहचाना कि ये Abrar की ही लाश है। उसने फ़ौरन मुझे फ़ोन पर बताया। मैं भागा भागा अजहरी गांव गया। पहले वहाँ पर मैंने अपने भाई की लाश देखी, उसे पहचाना और अब सीधे थाने पर आया हूँ। <clears throat> मेरे भाई की किसी ने हत्या कर दी है। वहाँ की लगी वहाँ पर लगी भीड़ से मैंने जानकारी करने का प्रयास किया कि कैसे ये सब हुआ, लेकिन कोई कुछ भी बताने को, मुंह खोलने को तैयार नहीं है। मेरे भाई की हत्या किसी धारदार हथियार से की गई है क्योंकि उसका गला कटा हुआ है। इंस्पेक्टर थाने पे मौजूद थे। उन्होंने इमरान की पूरी बात सुनी, उसकी गंभीरता को समझ गए। जो टाइपशुदा दरखास्त वो लेकर आया था उस पर FIR करने के आदेश कर दिए। थाना कार्यालय में फ़ौरन FIR पंजीकृत हुई। क्राइम नंबर तीन सौ अड़सठ बटे बीस, धाना धारा तीन सौ दो आईपीसी पर। और FIR के साथ ही जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं कि कंट्रोल रूम को घटना के बारे में बताना, कंट्रोल रूम से रिक्वेस्ट करना कि सभी संबंधित अधिकारियों को बताकर अवगत करा दे कि सभी अधिकारी इस घटना से अवगत हो गए हैं। और जिस यूनिट जिन जिन यूनिट्स के मर्डर के मौके पर तुरंत पहुंचने की आवश्यकता होती है, उन सारी यूनिट्स को भी खबर कर दी जाए कि वो मौके पर आ जाएं। इंस्पेक्टर इंचार्ज उसके बाद अपनी फोर्स के साथ वादी इमरान को साथ लेकर गांव अजहरी घटना स्थल पर पहुंच गए। वहां पहुंचकर देखा उन्होंने भीड़ बहुत थी, भीड़ को हटाया, येलो टेप लगाया, सीन ऑफ क्राइम को प्रिजर्व किया और फिर डॉग स्क्वाड और फॉरेंसिक यूनिट यानी फील्ड यूनिट का इंतज़ार करने लगे। डॉग स्क्वाड आया, वो घटनास्थल पर सीधे गांव के भीतर जाने की जो जाने का जो रास्ता है उसमें सीधी लाइन पर चला, गांव के भीतर भी गया, लेकिन एग्जैक्टली किसी जगह पर नहीं पहुंच पाया। वो जितनी बार जाता था वो अलग अलग जाकर खड़ा हो जाता था, कभी किसी के दरवाजे पर भौंकता भी था। हैंडलर ने बहुत कोशिश की कि वो निश्चित तौर पर किसी स्थान पर पहुंच जाए जिससे हमारी घटना के खुलासे में थोड़ी मदद मिल सके, लेकिन वो आ, किसी एक जगह पर जाकर नहीं रुका। हैंडलर से इसका इंटरप्रिटेशन पूछा गया तो उसने कहा कि साहब, मारने वाला गांव से ही होकर आया और गांव में ही होकर गया, ऐसा लगता है वो गांव का ही व्यक्ति है और वो सीधे घर नहीं गया, वो कहीं रुकते रुकते गया और इस समय चूंकि वो गांव में नहीं है इसलिए स्मेल तक वो पहुंच नहीं पा रहा है और वो जहाँ जहाँ रुका है वहाँ पर जाकर भटक जाता है। <clears throat> हैंडलर वापस किया गया और जहाँ जहाँ वो रुका था वहाँ जिन जिन लोगों के मकान, दुकान या कोई आसपास किसी की, किसी का घर है उसको थाने पर ले जाने के लिए आदेश कर दिया गया। ऐसे सभी लोग जहाँ जहाँ वो डॉग रुका था वो सभी थाने पर पहुँच गए। फॉरेंसिक टीम को भी कोई ऑब्जेक्ट या फिजिकल एविडेंस नहीं मिला। बस वहाँ पर फ़ोटोज़ ली उन्होंने, वीडियोज़ ली, खून आलूदा मिट्टी ली, मिट्टी ली, सादी मिट्टी ली और जो उसके कपड़े पर, शरीर पर जो ब्लड स्टेन्स थे उनके उनके सैंपल्स कलेक्ट किए। सर्विलांस और क्राइम ब्रांच ने अपना काम किया। उसने मृतक का मोबाइल नंबर, गांव के कुछ लोगों के मोबाइल नंबर लिए और फिर वो वहां से चले गए। ये सब होते होते चौदह तारीख की सुबह हो गई। मैंने बताया था कि तेरह तारीख तेरह तारीख की रात पौने दस बजे मृतक का भाई इमरान थाने पर आकर उसने घटना की सूचना दी थी। चौदह की सुबह फिर पंचायतनामा की कार्य कार्रवाई शुरू हुई। पंचायतनामा हुआ, बॉडी सील हुई, बॉडी बैग में रखी गई और किसी टेम्पो टैक्सी को बुलाकर उसमें लाद कर बरेली हेडक्वार्टर मिशन हॉस्पिटल के सामने जो चीड़घर यानी पोस्टमार्टम हाउस है वहाँ के लिए रवाना कर दी गई। बॉडी पहुँच भी गई और चूँकि बहुत सुबह ही वो पहुँच गई, दो बजे के बाद उसका पोस्टमार्टम भी संपन्न हो गया। रात में थानाशाही में पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ गई। Cause of death due to shock and haemorrhage as a result of ante mortem injuries caused by sharp object. Hindi में कुछ लोग कहते हैं कि साहब हिंदी में भी बता दिया जाए, यानी धारदार हथियार से आई चोटों के कारण अत्यधिक रक्तस्राव और सदमे से मृत्यु का होना पाया गया। <clears throat> उसी दिन शव का अंतिम संस्कार कब्रिस्तान में पहुंचाकर कर दिया गया। अगले दिन यानी 15 सितंबर को विवेचना के लिए दो जगह टीमें भेजी गईं। एक घटनास्थल वाले गांव पर, दूसरे मृतक के रिहाइश के मोहल्ले थाना बारादरी के अंदर जो आता है वहाँ भेजी गई, ताकि अगर कोई जाति रंजिश हो, ज़मीन की रंजिश हो, कोई पैसे के लेन देन की रंजिश हो या किसी महिला से कोई संबंध से संबंधित कोई बात हो तो पता लग जाए। वहाँ से पूरा दिन परिवार वालों के सिवा आसपास के लोगों के, गांव के लोगों के, गांव के प्रधान के, सबके बयान नोट कर लिए गए, लेकिन शाम तक कोई कहीं किसी रिजल्ट पर नहीं पहुंचा। <clears throat> गांव में सिपाहियों को सादे में भेजा गया कि पता किए, पता करें, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं पता लगा क्योंकि ये फेरी वाला था। ये गांव में जाकर लोगों से आवाज़ लगाकर बुलाना, कपड़े में जरी का काम कराना, उनसे कपड़ा लेना, फिर लेके चले जाना और फिर वापस उनको पहुंचा देना। तो फेरी वाले के संबंध में गाँव की महिलाएँ ही बता सकती हैं, क्योंकि वो महिला से संबंधित काम ही करने वाला फेरी वाला था। और किसी गाँव में गाँव की महिलाओं से पुलिस फोर्स भेजकर पूछताछ करना या ढेर सारी महिलाओं को गाँव से बुलाकर थाने पर पूछताछ करना, ये लगभग असंभव काम है। फ़ौरन महिला के घर वाले और पूरा गाँव इकट्ठा होकर इसका विरोध शुरू कर देता है। और ये फेरी वाले बहुत बार क्राइम में इन्वॉल्व पाए गए, बहुत बार रैकी में इनका इस्तेमाल हुआ। और ये फेरी वाले जो हैं ख़ासकर वो सिर्फ महिलाओं सेंट्रिक, महिलाओं से संबंधित ही होते हैं। इन फेरी वालों की ख़रीदारी सिर्फ महिलाएँ करती हैं, केवल और केवल महिलाएँ करती हैं। जैसे इस केस में ये जरी वाला था, इसके अलावा पुरानी साड़ी के बदले स्टील के बर्तन देने वाले ये भी फेरी लगाते हैं। और आ, किसी के घर में पुरानी साड़ी, कॉटन की साड़ी, वैसी साड़ी या कभी-कभी कुछ मर्दाना कपड़े अगर हैं तो उनके बदले उन्हें ग्लास, कटोरी, थाली इस तरह की बार्गेन करने के बाद वो आ, उनको दे देते हैं। तीसरा, जो महिलाओं के ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले जेवर हैं, जैसे बिछिया जो पैरों की उंगलियों में पहनी जाती है, पायल जो पैरों में पहनी जाती है और ज़्यादातर ये जल्दी जल्दी रिप्लेस होती है क्योंकि घिस भी जाती है और पुरानी हो जाती है, बदरंग हो जाती है। तीसरा, कान के छोटे बुंदे और बाली, ये एक छोटे से बैग में लेके फेरी वाला आवाज़ लगाता है। निश्चित रूप से महिलाएँ ही इसकी ग्राहक होती हैं। एक जगह बैठ जाता है, सब महिलाएँ आ जाती हैं, अपनी अपनी ज़रूरत बताती हैं, वो अपना लाया हुआ सामान दिखाता है। अगर उनमें से कोई सामान पसंद आ गया तो तुरंत वहीं पर सौदा हो जाता है, नहीं पसंद आया तो अगली बार वही सामान लेकर आने के लिए कह दिया जाता है। एक ये भी फेरी वाले होते हैं। तीसरा, महिलाओं के शॉल बेचने वाले, वो सिर्फ महिलाओं का शॉल बेचने जाड़े की शुरुआत में नवंबर के पहले हफ्ते में घूमना शुरू करेंगे गांव-गांव, और उसमें तरह तरह के सस्ते भी, अच्छे भी, बहुत महँगे भी इस तरह के शॉल होते हैं। जो जैसा लेने वाला हो, किसी के यहाँ शादी पड़ी है वो ज़रूर लेगा, क्योंकि जाड़े की शादियों में महिलाएँ शॉल के सिवा और ज़्यादा कुछ गर्म कपड़ा पहनना पसंद नहीं करती। पांचवें तरह के फेरी वाले होते हैं जो चादर, दरी या पिलखुआ की खेस जो बिछाने वाला, जिसको दसैना भी कहते हैं, वो वो बेचते हैं। उसकी भी ख़रीदार सिर्फ महिलाएँ होती हैं। <clears throat> ये ऐसे समय में गांव में घुसते हैं जब घर गांव के पुरुष खेती किसानी के काम में गांव से बाहर चले जाते हैं। ज़्यादातर पुरुष गांव के बाहर होते हैं और महिलाएं भी अपना चौका बर्तन से फारिग होकर खाली हो जाती हैं। ये तभी आवाज़ लगाते हैं और पूरे गांव की महिलाएं और लड़कियां इनको आवाज़ से पहचानती हैं। ये जान जाती हैं कि अभी आया है, कहीं बैठेगा, और इस बीच में उनको जिस बात की ज़रूरत होती है उसकी वो तैयारी करके रखती हैं और फिर उससे बार्गेन करना शुरू करती हैं।
जैसे ही ये फेरी वाले गाँव में पहुँच जाते हैं तो किसी एक जगह पर जाकर रुक जाते हैं, उसके मकान में, उसकी दुकान में, उसके दरवाजे पे, उसके जो सहन है उसमें या बरामदे में। और धीरे धीरे आसपास की महिलाएँ और बच्चियाँ ये सब उसके इर्द गिर्द इकट्ठा हो जाती हैं। यानी ये केवल एक अकेला पुरुष या कभी कभी दो लोग होते हैं सामान को सिर पर उठाने या उसको कैरी करने के लिए दो लोग होते हैं और ढेर सारी महिलाएँ अगल बगल उनको घेरे रहती हैं। और फिर वहीं घंटों मोल भाव होता है चिक चिक होती है, चकल्लस होती है और जैसे ही गाँव में मर्द अपना काम खेतों से ख़त्म करके वापस आने लगते हैं, वैसे ही ये फेरी वाले भी अपना बोरिया बिस्तर समेट कर गाँव से बाहर हो जाते हैं। वैसे तो गाँव की इस मार्केटिंग की सबसे ज़्यादा समझ इन्हीं फेरी वालों को होती है। आज से पंद्रह बीस साल पहले महिलाएँ अपनी सारी खरीदारी इन्हीं फेरी वालों से करती थीं, क्योंकि महिलाओं को बाहर निकलने पर पाबंदी होती थी। ज़्यादातर गाँवों में आज से बीस साल पहले बहुत ही सख्त पाबंदी होती थी कि सामान लेने कोई भी बाहर बाज़ार में नहीं जाएगा। और कुछ सामान ऐसे होते थे जिसको महिलाएँ कभी पुरुषों से, अपने पति से, बच्चों से, भाइयों से, भतीजों से नहीं कह पाती थीं कि ये सामान मेरे लिए बाज़ार से ले आना। और पुरुष भी पसंद नहीं करते थे कि महिलाओं के, आज भी पसंद नहीं करते हैं कि महिलाओं के आ, का सामान वो बाज़ार में जाकर ख़रीद कर ले आएँ। मैं गाँव की बात कर रहा हूँ, शहरों में जहाँ कल्चर एकदम डिफरेंट हो गया है, सब लोग सब कुछ जाकर ख़रीद लेते हैं। और लगभग सभी गाँवों का यही हाल था जहाँ पर औरतों के निकलने पर प्रतिबंध था। और जो मार्केट इस तरह की मार्केट की, गाँव के मार्केट की यानी मार्केटिंग की जो इकोनॉमी या उसका जो मैनेजमेंट है, वो फेरी वालों के सिवा इसकी समझ किसी और को नहीं होती। कितना सामान वो कितना भाव लगाएँगी। महिलाएँ मोल तोल में अगर कोई सामान वास्तव में बीस रुपए का है तो ये फेरी वाले उसको पचास से शुरू करेंगे। और महिलाएँ इस बात पर बहुत खुश होती हैं कि मैंने आखिर उससे कम करा के पच्चीस रुपए में ले लिया, जबकि उसका दाम बीस रुपए ही था। इसी मोल भाव में समय नष्ट होता है, इसी मोल भाव के कारण वो जानी भी जाती हैं। धीरे धीरे इन फेरी वालों का यूज़ क्रिमिनल्स गैंग करने लगे, रैकी करने के लिए, पता लगाने के लिए, घर के दरवाजे और पिछवाड़े कौन सा दरवाज़ा है इसका पता करने के लिए, गाँव में कितने मर्द हैं इसका पता करने के लिए, और फिर इनका कई कई गाँवों में आना जाना लोगों ने प्रतिबंधित कर दिया, जहाँ पर हत्या या डकैती जैसी बड़ी वारदातें हो गई थीं। लेकिन फिर भी आज की तारीख में भी जो ट्रेडिशनल गाँव हैं जहाँ महिलाओं का गाँव या घर से निकलने पर पाबंदी है या उनको इजाज़त नहीं होती, वहाँ आज भी यही फेरी वाले महिलाओं की मार्केटिंग कराते हैं। पर इस घटना में तो फेरी वाला ही मारा गया।
वह भी वहाँ से बहुत दूर का रहने वाला। तो इसलिए उनसे पूछताछ करने की कोई ज़रूरत नहीं हुई कि सभी फेरी वालों को इकट्ठा करके बीट का सिपाही पूछता है, तुम कब आए थे, तुम कब आए थे। इसीलिए पुलिस पुलिस थोड़ा सा उलझन में आ गई कि इसका क्या पता करें, ये तो रहने वाला बरेली का आया है इतनी दूर शाही के एक गाँव में और यहीं इसकी हत्या हो गई है। इन फेरी वालों के साथ एक बात और है, चूँकि इनको मार्केटिंग की, मैनेजमेंट की, ये किसी, इनके पास कोई डिग्री नहीं है, ना मार्केटिंग की कोई डिग्री है, ना एमबीए की कोई डिग्री है, लेकिन हैं बहुत परफेक्ट मार्केट के इस गाँव की छोटी छोटी इकोनॉमी को डील करने के लिए। ये लोगों से मिलते मिलते बहुत सालों से ये आते जाते रहते हैं। हाँ, इनका सीज़न अलग होता है। शादियों के सीज़न में छोटे गहने वाले बहुत चक्कर लगाएँगे, जाड़े के सीज़न में कंबल, दरी, खेस और शॉल वाले बहुत चक्कर लगाएँगे। इसी तरह से गर्मी के सीज़न में ये पुरानी साड़ी है इसके वाले जो फेरी वाले हैं चक्कर लगाएँगे। आजकल खिलौने के भी फेरी वाले चलने लगे हैं। छोटे बच्चे उसके लिए जिद करते हैं, माँ बाप दिलवा देते हैं, उनका काम हो जाता है। तो मिलते मिलते इनको ये अंदाज़ हो जाता है कि कौन कौन पैसे वाला है और कौन बहुत गरीब है, कौन महिला खरीदना बहुत कुछ चाहती है पर उसके पास पैसा नहीं है, कौन लालची है। ऐसी महिलाओं से वो फेवर भी ले लेते हैं। उन्हीं के यहाँ जाकर बैठेंगे, उन्हीं के यहाँ पानी भी पिएंगे, कभी-कभी वो चाय भी पिला देती हैं और कभी-कभी बहुत देर हुई या इन्होंने जिक्र कर दिया कि आज तो खाना भी नहीं मिला तो उन्हें दो रोटी खिला भी देती हैं। जब इस मर्डर का बिल्कुल कुछ नहीं पता लगा और बातचीत होने लगी थाने पर, तो गांव पर एक बहुत पुराने हेड कांस्टेबल, थाने पर एक बहुत पुराने हेड कांस्टेबल थे जो जल्दी ही रिटायर होने वाले थे और मुझे अंदाज़ है रिटायर भी हो गए होंगे। उनका नाम था हरि सिंह रावत। उनको बुलाया इंस्पेक्टर ने और इंस्पेक्टर ने कहा कि दादा आप ही कुछ दिमाग लगाइए, कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है। फेरी वाला वहाँ से चला, गांव के मुहाने पर मर्डर हो गया, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हरि सिंह रावत ने तपाक से उत्तर दिया। बहुत तजुर्बा था, इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस को छोड़ के बाकी सब चीज़ों में पुलिसिंग का उनका तजुर्बा जो था वो अनपैरेलल था, क्योंकि सर्विलांस बहुत बाद में आया। पहले की जो मुखबिरी है, जानकारी है, जो एक्सपीरियंस है उन्होंने सीखा है। उन्होंने तपाक से कहा कि साहब ये फेरी वालों का गांव में निश्चित ठीहा होता है, वो पूरे गांव के हर घर पे जाके नहीं बैठते हैं, तीन या चार घरों में जाके बैठते हैं जिनको ठीहा कहते हैं। वहीं पर महिलाएं सब आ जाती हैं, इसमें जो कुछ भी निकलेगा उसी ठीहे से निकलेगा। ये बात इंस्पेक्टर के समझ में आ गई।
इंस्पेक्टर ने फ़ौरन बीट कांस्टेबल को लगाया कि ये पता करो कि ये जो जरी का काम करने वाला, फेरी वाला मारा गया है, ये और मुस्तकीम कितने दिनों से गाँव में आ रहे हैं और इनके ठीहे क्या क्या हैं। ठीहे का मतलब ये है कि जितनी बार भी वो आएँगे, उन्हीं तीन चार में से किसी एक जगह पर वो बैठेंगे, रुकेंगे, अपना सामान बेचेंगे, लोग वहीं इकट्ठा हो जाएँगे। अड्डा भी कह सकते हैं, लेकिन जो इसका एक्यूरेट वर्ड है इस्तेमाल किए जाने वाला, वो ठीहा है, जहाँ पर आकर बैठ के इकट्ठा करके अपना आदमी बिजनेस कर लेता है। उसने बताया कि साहब कुल तीन ठीहों पे ये जाके रुकता है, दो तो इसी गांव के हैं और एक ठीक पड़ोस का गांव है उसके हैं। उसको उन लोगों को कहा गया बीट के सिपाहियों को कि ये ठीहे हैं जिन पे जाके ये बैठते थे, उनमें सबके नंबर ले आओ। सर्विलांस वालों को तुरंत नंबर दिए गए और अगले ही दिन सर्विलांस वालों ने उसका सब एनालिसिस करके बता दिया कि इन तीनों ठीहों पर एक में जो पर्टिकुलर नंबर को मृतक से उससे बहुत बात होती है। हालांकि मृतक के मोबाइल पर नब्बे फ़ीसदी महिलाओं के ही नंबर हैं जो उन्होंने कैफ़ से और बाकी कॉल से आइडेंटिफाई किया, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन है कि वो सिर्फ महिलाओं का ही आ, काम करता था, यानी उसके कस्टमर सिर्फ महिलाएं थीं। साड़ी और सूट पे जरदोज़ी का काम सिर्फ महिलाएं कराती थीं, तो नेचुरली उसके उस पर अस्सी परसेंट पचहत्तर परसेंट नंबर महिलाओं के ही होंगे। लेकिन चूंकि छांट के ये तीन नंबर दिए गए, इन तीनों में किससे ज़्यादा बात होती थी, तो एक नंबर सर्विलांस ने बताया, क्योंकि एक नंबर जो तीनों नंबर जो बताए गए उनमें से उनके सीडीआर निकाले गए और इनमें से एक नंबर सारी फैमिली के, मतलब पति के, पत्नी के, बेटों के, जिनके पास भी मोबाइल नंबर था, इन ठीहे के तीनों ठीहों के अलग अलग मोबाइल नंबर जब इकट्ठे किए गए तो और उनके सीडीआर निकाले गए, तो उसमें ये पता लगा कि मृतक के सीडीआर का पहले ही एनालिसिस हो गया था कि मृतक का सीडीआर और इन ठीहों में एक के जो मालिक हैं अनिल गिरी सन ऑफ फतेह गिरी, जिसका जिक्र पहले FIR कराते समय मृतक के भाई इमरान ने किया था, उसका लोकेशन और मृतक का लोकेशन एक ही जगह आया, वो भी घटना स्थल पर। ये बात समझने के लिए और सोचने के लिए बहुत काफ़ी थी। फ़ौरन उसको उठवा के थाने पर लाया गया। इंस्पेक्टर ने पूछा कि Abrar के भाई ने थाने पर आकर बताया था कि तुम मृतक से गांव के बाहर कुछ बात कर रहे थे और तभी मुस्तकीम भीतर चला गया था, ये बात सही है? उसने कहा साहब ये बात सही है। तुम वहाँ क्या कर रहे थे? उसने कहा साहब ऐसा है कि मुझे पता था कि मेरी पत्नी ने जो कुछ काम कराया है उसका पैसा बाका, बा, बाकी है, बकाया है, लिहाजा मैं उस पैसे को लेके वहाँ गया था कि मैं उसको वहीं बाहर ही उसे दे दूँगा, नहीं तो उसे इतनी दूर चल के गाँव से बिल्कुल सटा हुआ गाँव है, एक्चुअली गाँव में ही है, उसका दूसरा पुरवा है, वो उसे वहाँ तक आना पड़ेगा। इंस्पेक्टर ने पूछा फिर क्या हुआ? उनका साहब मैंने पैसा दिया, पैसा दे के मैं चला गया। मर्डर किसने किया? उसने कहा साहब ये हमें पता नहीं, मेरे आने के बाद जो कुछ हुआ होगा वो हुआ होगा। उन्होंने पूछा पैसा कितना बाकी था, कितना तुम्हें बताया गया था, कितनी साड़ी कितने सूट का था, तुमने कितना पैसा उसको दिया। इसमें थोड़ा सा वो गड़बड़ हो गया। बार बार पूछे जाने पर अलग अलग नंबर पैसों का वो बताने लगा। कभी हज़ार बताए, कभी आठ सौ बताए। कितनी साड़ियाँ कितने सूट, बोले ये मेरी पत्नी ही जानती है। इंस्पेक्टर ने फ़ौरन कहा कि मैं महिला सब इंस्पेक्टर और सिपाहियों को गाड़ी से भेज रहा हूँ, तुम भी इनके साथ जाओ और अपनी पत्नी को इनके साथ ले आओ। बस इतना सुनते ही वो बताने लगा कि अभी तो वो वहाँ गई है, अभी वहाँ गई है, वो कल ले आऊँगा, परसों ले आऊँगा, कुछ इस तरह की बातें वो करने लगा। नंबर चूँकि पहले से ही था सर्विलांस वालों के पास, <clears throat> महिला सब इंस्पेक्टर को वो नंबर दिया गया कि इसकी पत्नी से बात करो कि वो कहाँ पर है, वो जहाँ भी हो उसको ले आओ। महिला सब इंस्पेक्टर ने उससे बात की, उसने कहा मैं घर पर हूँ, मैं कहीं नहीं गई थी। इतना सुनते ही अनिल गिरी सकपका गया। <coughs> इंस्पेक्टर ने कहा कि अभी फ़ौरन महिला सब इंस्पेक्टर और सिपाहियों को लेकर जाओ, अपनी पत्नी को लेकर थाने पर आओ, वो सही सही बताएगी कितना पैसा था, कितना तुमने दिया, कितना तुमने बचा लिया, क्या क्या तुम तुम्हारे से उससे बात हुई है। थाने पर आते ही अनिल गिरी की पत्नी रोने लगी। मामला समझ में आ गया। महिला सब इंस्पेक्टर और महिला कांस्टेबल उसको अलग ले गई पूछताछ करने के लिए। उसने बताया कि गांव की महिलाएं अपने अपने सूट पर महंगा जरी का काम कराती थीं। मेरे पास उतने पैसे नहीं हुआ करते थे तो वो मेरा काम उधार भी कर दिया करता था, मृतक के लिए कहा उसने। तो मैं और अच्छा काम उससे कराने लगी, महंगा काम, और ये होते होते काफ़ी पैसे उधार हो गए। मैं अपने पति से जो पैसा मांगती थी वो इतना पैसा नहीं दे पाए, थोड़ा बहुत जो पैसा वो देते थे मैं उसको वापस कर देती थी। धीरे धीरे पैसा इतना ज़्यादा हो गया कि Abrar मुझसे फ़ोन पर पैसे का तकादा करने लगा कि मुझे पैसे चाहिए। कई बार वो जब गांव में आया तब भी उसने टोका कि अब पैसे दे दीजिए, बहुत ज़्यादा हो गए हैं। एक बार उसने फ़ोन किया तो मैंने उसे घर ही पर बुला लिया कि तुम आ जाओ, घर पे घर पे बैठ के बात करेंगे। उस दिन घर पे मेरे पति नहीं थे, घर में कोई भी मेल मेंबर नहीं था। Abrar आए, उसको भीतर ले गई, मैं चाय पिलाया और उसी दिन मेरे उसके संबंध हो गए।
फिर Abrar अक्सर घर आने लगा। कोई शक न करे इसलिए हर बार वो खुद के ख़रीदे हुए, खुद के कढ़ाई किए हुए अच्छे कपड़े लेकर मेरे पास आने लगा और मुझे दे जाता था। वो जब भी आता था कढ़ी, अच्छी कढ़ाई किए हुए महंगे कपड़े मुझे दे जाता था। जब ये फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो गई तो एक दिन मेरे पति को कुछ शक हो गया। वो मुझ पर निगाह रखने लगे, सवाल करने लगे, कौन सा सिलवाया था, कौन सा जरी कढ़ाई कराई थी, कितना पैसा लगा, पैसा कहाँ से आया, इस तरह की बातें करने लगे। मैं अपने पति के सोने के बाद ही उससे बात किया करती थी। एक दिन मैं रात में उससे बात कर रही थी, लेकिन पति ने सोने का शायद बहाना किया था, उन्होंने मेरी पूरी बात सुन ली। हालांकि मैं थोड़ा दूर जाके बात कर रही थी, लेकिन उन्होंने बात सुनी, दौड़ कर आए, मेरा मोबाइल छीन लिया, मुझे डराया धमकाया, पूछा कौन था। मैंने बता दिया कि Abrar था। उन्होंने कहा अभी स्पीकर फ़ोन ऑन करके उससे फ़ोन करके पूछो कि वो कब आएगा, बता देना कि मैं पूरा पैसा दूंगी, तुम आ जाओ, और ध्यान रहे स्पीकर फ़ोन ऑन रहेगा, हमें ज़रा सा भी समझ में आया कि तुमने कोई इशारा कर दिया या उसको शक हो गया तो यहीं काट दूंगा, बोटियाँ अलग अलग कर दूंगा। वो डर गई। उसने स्पीकर फ़ोन ऑन किया और उसी टोन में, जिस टोन में थोड़ी देर पहले बात कर रही थी, उसी टोन में ये पूछा कब आओगे। Abrar ने कहा कि मैं परसों आऊँगा, गांव में आऊँगा, मुस्तकीम को भीतर भेज दूंगा, कुछ और जगह पैसे बाकी हैं, तब मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगा। परसों आने की बात हुई। फिर महिला सब इंस्पेक्टर ने पूछा फिर क्या हुआ। उसने कहा इसके बाद क्या हुआ ये तो मेरे पति ही बता पाएंगे, मेरे साथ कुल इतनी घटना या दुर्घटना कह लें वो हुई थी। बात सबके समझ में आ गई। अनिल को फ़ौरन बुला लिया गया पूछताछ के लिए, वहीं मौजूद थे, उनको भीतर पूछताछ कक्ष में लाया गया और सभी परेशान थे कई दिनों से, तो सब वहाँ पर फ्री फॉर ऑल हो गया। जो जिधर से आया पूछताछ करने वाला, उसने उधर से ही हाथ साफ किया, हाथ आजमाया। जब ज़्यादा हो गया तो अनिल गिरी ने रोक दिया और कहा मैं सब बताता हूँ, ये सब बंद कर दीजिए। फिर उसने वही पूरा किस्सा बताया कि कैसे मैंने अपनी पत्नी को बात करते पकड़ा, कैसे मैंने उसका मोबाइल फ़ोन छीना, कैसे मैंने उससे स्पीकर फ़ोन पे बात कराई, और जब उसने कहा कि मैं परसों आ जाऊंगा और जिस गांव में उसकी हत्या हुई मैं वहां आऊँगा, मुस्तकीम को भीतर भेज के बगल में मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगा।
मैं सोया नहीं उस दिन से। तीसरे दिन में सवेरे से ही गाँव में जाने वाले रास्ते पर बाहर टहलता रहा। इधर जाता था, उधर जाता था, देखता रहता था कब आएगा। दोपहर बाद अचानक वो दिखाई पड़ गया। वो सीधे गाँव में जब घुस ही रहा था तब तक मैंने उसे पीछे से आकर रोक लिया। हाल चाल हुआ, उसके बाद मुस्तकीम ने कहा कि आप बात करिए, मैं तब तक भीतर ये काम करके आता हूँ। Abrar ने मुस्तकीम को भीतर भेज दिया। इस बीच में अनिल गिरी ने उससे कहा कि भाई बड़ा अच्छा काम करते हो, बड़ा हाथ तुम्हारा साफ है। अनिल ने कहा कि उस समय मेरे कंधे पर फावड़ा, खेती किसानी करने वाला, खुदाई गुड़ाई करने वाला जो फावड़ा है वो मेरे कंधे पे मैं लेकर चला था। उसको थोड़ा सा ऑड लगा Abrar को, उसने कहा कि क्या बात है आज कंधे पे। तो उसने कहा अरे कुछ नहीं, यहाँ से सीधे सब्जी वाले खेत पे जाना है, खेत की गुड़ाई करनी थी। फिर वो कुछ नहीं बोला। फिर मैंने कहा कि तुमने बहुत पत्नी को जो तुमने हरी वाली सलवार और लाल वाली साड़ी, इस तरह की बातें बहुत अच्छी कढ़ी हुई है, तुम्हारा हाथ बहुत साफ़ है, कितना पैसा होता है इसका। और इसी बात में उलझाकर अचानक गुस्से से भरा हुआ था अनिल ने ऐसा बताया। मेरी आंखों में खून सवार था। मैंने पूरा दम लगाकर उस फावड़े को उसके ऊपर मारा। उसने हल्का सा बचने की कोशिश की, पूरा फावड़ा उसके गर्दन में धंस गया। वहीं पर वो गिर गया। गिरते ही लग गया कि गर्दन में काफ़ी गहरी चोट लगी है, ब्लीडिंग हो रही है। मैं फ़ौरन वहाँ से निकल गया। आगे जाके एक खाली ज़मीन पर उसी फावड़े से थोड़ा सा खुदाई कर ली, जिससे जो ब्लड स्टेन्स फावड़े पे लगे हुए हैं उनकी जगह पे मिट्टी जम जाए। घर आकर उसने कहा कि मैंने फावड़े को धो दिया बिल्कुल, और उसके बाद उसमें कोई स्टेन नहीं पता लग रहा था। इस कन्फेशन के बाद और सर्विलांस की इस रिपोर्ट के बाद कि मृतक और अनिल की लोकेशन घटना के समय एग्जैक्टली वहीं पर थी जहां घटना हुई थी। इतने सफिशिएंट एविडेंस के बाद 22 सितंबर 2020 को अनिल गिरी को गिरफ्तार कर लिया गया। आला कत्ल फावड़ा उससे बरामद करा लिया गया और उसको जेल भेज दिया गया। 14 अक्टूबर 2020 को सभी सबूतों, सभी साक्ष्यों, सभी के बयान, सभी सभी चीज़ इंक्लूड करके चार्जशीट नंबर 330 बटे बीस अदालत में दाखिल कर दी गई। अब आज की घटना, आज की घटना का जो कंक्लूज़न है उस पर एक कहावत एकदम फिट बैठती है कि जितनी चादर हो पैर उतना ही फैलाना चाहिए। आप समझ गए होंगे।
यदि शौक, लालच और औकात तीनों एक साथ हों तो वही होगा जो Abrar के साथ हुआ। महिला का शौक कि अच्छे से अच्छा पहने, लालच कि पैसा न देना पड़े और औकात न पहनने की न पैसा देने की, ये तीनों एक हो गए और महिला को बहुत ही गंदे, कीचड़ युक्त और बदबू बदबूदार रास्ते पर चलने पर मजबूर कर दिया। मजबूर क्या कर दिया, वो खुद ऐसे रास्ते पर, उसका चुना हुआ रास्ता था, उस पर चल दी, जिसकी वजह से एक निरीह व्यक्ति की जान चली गई। वैसे Abrar ने भी ये रास्ता खुद चुना। उसे तो बारह महीने हर समय महिलाओं के बीच में ही रह के अपनी मार्केट, अपनी, अपनी, अपना अपना बिजनेस करना था और उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसे सिर्फ अपने पैसे से मतलब रखना चाहिए था और शायद इसीलिए उसको इसकी, इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। मुझे आशा है कि आप मेरे इस विवेचना से, मेरी इस कंक्लूज़न से सहमत होंगे और नहीं सहमत हैं तो आप मुझे बताइएगा, मैं इंतज़ार करूंगा। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।